कुपुआरा की डिस्टिक हॉस्पिटल में डालेसिस यूनिट काएं लोगों को मिल रही राहत डलजील को साफसुत्र बनाने और आलुगी से पाख करने के लिए चलाय जा रही ड्राई और बच्चों की खेल सलाहियत को निखारने के लिए मोहिया कराई जा रही ट्रेनिंग नमस्कार आदाप मैं हूँ आपके साथ शबनम हसन और आप देख रहे हैं कश्मीर नामा बात सबसे पहले करते हैं तिबी सहुलियात में इजाफे की जमु कश्मीर में बहतर तिबी सहुलियात की फहरामी को यकीनी बनाने के हर सदा पर इकदामात किये जा रहे हैं इसके लिए बाकाइदा नए नए मेडिकल कॉलेजिस और हॉस्पिटल की तामिरों तोसी की जा रही है साथी पहले से मौजूद अस्पिटलों में तमाम तरह की सहुलियात को बहाल किया जा रहा है ताकि मौलिक बिमारियों का इलाज भी आसानी से हो सके इसी के तहट कुपवारा जिले के डिस्टिक अस्पिटल में डायलेसिस सेंटर काइम किया गया है सेंटर के काइम होने से इजले के दूर दराज के इलाकों के लोगों को बड़ी रहत मिल रही है पेश हमारी ये रिपोर्ट बेहतर तिब्वी सहुलियात की फरहमी को यकीनी बनाना हुकूमत की अबलीन तरजीहात में शामिल है लिहाजा अस्पतालों को तमाम तरह की जदीतरीन सहुलिया से लैस किया जा रहा है ताकि महलिक बीमारियों का इलाज आसान हो सके इसी के तहट कुपवडा जिले के डिस्टिक हॉस्पिटल में डालेसिस यूनिट को कायम किया गया है प्रधान मंत्री नैशनल डालेसिस प्रोग्राम के तहट इस यूनिट के कायम होने से खुद्रती तोर पर लोगों को बड़ी रहत मिल रही है पाबले जिक्र है कि पहले लोगों को इसके लिए श्री नगर और दूसरे शेहरों में जाना पड़ता था गुद्ष्टा नौ बर्सों से मुझे डालेसिस की जरूरत पड़ रही है इसके लिए मुझे श्री नगर जाना पड़ता था और उसमें मुझे बहुत जादा खर्च करना पड़ता था अब जब कि यहाँ पर इस सेंटर को कायम किया गया है तो मेरी मुझे आसान हो गई है कुपोड़ा जिले के हॉस्पिटल में हमें अब ये सहूलत मुहया है इसके लिए मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूँ गुर्दे के ठीक तरह से काम नहीं करने की सूरत में इनसान को डालेसिस की जरूरत होती है इसका इलाज काफी महंगा होता है लिहाजा लोगों को रहत पहुँचाने के लिए मुलक भर के हर एक डिस्टिक हॉस्पिटल में डालेसिस यूनिट को कायम करने का अजम किया गया है National Health Mission यानी NHM के तहट इस प्रोग्राम का आगाज 2016 में किया गया 2016-17 के बजट के तहट मुलक भर के हर एक जिले में डालेसिस यूनिट को कायम करने के मनसूबे पर तेजी से अमल किया जा रहा है डालेसिस खून को साफ करने का आसान सा तरीका है ये मुस्तकिल और गेर मुस्तकिल दोनों होता है गुर्दे ना बदल पाने की सूरत में इसकी बार बार जरूरत होती है लेहाज़ा अगर ये सहूलत आसपास के इलाके में मुहया ना हो तो इस मर्ज में मुबतला अफराद की मुश्किले मुझीद बढ़ जाती है इसके अलावा हर बार इसमें तक्रीबन तीन से चार हजार रुपे खर्च होते हैं इस से होने वाली परिशानियों से लोगों को निजात दिलाने के लिए प्रधान मंत्री नैशनल डैलेसिस मनसूबे का आगास किया गया अस्पताल में इस सर्विस के बहाल होने से लोगों को कुद्रती तोर पर बड़ी राहत मिल रही है यहां के जो भी पेशनल थे सी के डी के जिनको डैलेसिस की जूरत पड़ती थी उनको बहुत दूर जाना पड़ता था डैलेसिस के लिए सरकारी अस्पतालों में हर एक तबके के लोग इलाज के लिए पहुंचते हैं उन्हें मुक्तलिफ कि बिमारियों से निजात दिलाने में यह एहम रोल भी अदा कर रही है यह इसलिए भी मुम्किन हो पा रहा है कि अस्पतालों को इलाज से मुतालिक साजों सामान से लैस किया जा रहा है दीगर बात यह है कि मुहलिक बिमारियों का इलाज हमेशा से लोगों के लिए एक बड़ा चालेंज रहा है लिहाजा हुकूमत की जानित से किये जाने वाले एकडामात उन्हें बीमारियों से निजात दिलाने में तो मददगार हैं ही साथ ही उस पर होने वाले खर्च से राहत पहुचाने में एहम साबित हो रहे हैं और अब बात करते हैं डल जील को साफ सुत्रा बनाने के लिए चलाए जा रही क्लिनिंग ड्राइब की कश्मीर में मौजूद एहम सयाहती मकामात की बात की जाए तो इस लिहाज से डल जील की अपनी मरकजी हैसियत है यानि डल जील का दीदार करना और उसे लुफ्त अंदोज होना सयाहों के कश्मीर दौरे का लाजमी मकसद होता है जाहिर है कि इतने एहम सयाहती मकाम की खुबसूरती बरकरार रहे इसके लिए वक्तन फवक्तन डल जील की सफाई की जाती है और आलूत की से पाक रखने की कोशिश की जाती है अब जब सयाहों की कश्मीर आमद होगी तो उन्हें डल जील की खुबसूरती के दीदार करने का तजूरवा भी मुक्तलिफ होगा जो यकीनन उन्हें सुकून बखशेगा आएए देखते हैं कि कि जोशोर से डल जील की सफाई का काम चल रहा है हुसने फितुरत का भीतरीन नमूना अगर किसी को कहा जा सकता है तो यखीनन वो कश्मीर है कुद्रती खुबसूरती को अपने दामन में समेटे कश्मीर में ऐसे बहुत से मकामात हैं जनके दीदार करने के लिए सहया यहां का रुख करते हैं वहां वो मुल्की सहया हो या घर मुल्की सहया कश्मीर के खुपसूर्ती उन्हें हमेशा कुद्रत के करीब होने का एहसास कराती है जहां तक कश्मीर के सहयाती मकामात की बात है तो इसमें सरे फिहरिस्त है श्रीनगर मिवा के डलजी लेहाजा डल जील की खुद्रती कुपसूर्थी को बनाए रखने के लिए एक वक्त के बाद इसकी साफ सफाई का काम किया जाता है इसी के पेशे नजर Lex and Waterways Development Authority की जानेव से डल जील को साफ करने का काम शुरू किया गया है अब बैथर होने लगा सफाई भी हो रहा है सब कुछ हो रहा है तो दीरे दीरे बढ़ता जाय रहेगा और यहां काम कंटिन्यू हो रहा है जिद डल की सफाई पूरी हो जाएगी तो वो तो देखेगे डल कितना अच्छा है कितना लवडा का भी और गवर्मेंट का भी सपर्टिक स्टेफ है अच्छा है भी है और सफाई भी हो रहा है कंटिन्यू हो रहा है Lex and Waterways Authority नामी इदारे की जानिब से डल जील की सफाई का काम जंगी सतय पर चलाया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द जील को साफ किया जा सके इसके लिए बखायदा मशीनों का इस्तमाल किया जा रहा है ताकि जील की आलोदगी को कम किया जा सके इस काम के लिए वीडिंग फॉल्वेस्टर के साथ साथ तकसर और वाटर मास्टर का इस्तमाल किया जा रहा है सपाई के दौरान जील से निकलने वाली गंधी को एक तरफ एकठा किया जाता है और फिर उसे यहां से दूर डंपिंग ग्राउंड तर पहुचाया जाता है इस पूरी मर्श्क के जरिये जील के खुब सूरती को उसके गुदरती हुसन को बरकरार रखने की कोशिश की जा रही है अब तूरिस्टी भी आने लगे हैं यहां पर कोई प्राबल्म नहीं है कोई मसला नहीं है वह आ सकते हैं हमारा डल पूरी तरफ से साफ है कुरोना वायरस के खत्रे के पेशे नजर जिस तरह से लॉकडाउन नाफिश किया गया और एहतियाती तदाबीर अपनाई गई उसका असर कश्मीर की सहयाती सरगर्मियों पर भी पड़ा है अब जब की रोजमर्रा की सरगर्मिया मामूल के मुताबिक शुरू हो चुकी है तो सहया भी कश्मीर का रोक करने लगी है हाला कि सहया अभी उतनी तादात में कश्मीर में नहीं है जितने की आम तौर पर इस सीजन में हुआ करती थी लेकिन इसमें इजाफे का रुज़ान साफ नज़र आ रहा है और अगर उनको डल जील के साफो शफाफ पाने का नज़ारा देखने को मिलेगा तो उनके कश्मीर आने और हाउस बोट में ठहरने के साथ-साथ शिकारे की सवारी का मज़ा भी दोबाला हो जाएगा सयाहत को कश्मीर की मईशत की रीड कहा जाता है लहाजा इसको फरोग देना हुकूमत की तरजिहात में हमेशा से शामिल रहा है यही वज़ा है कि कश्मीर में मौजूद सयाहती मखामात की देखवाल के हवाले से हर सतह पर हसासियत का मुझाहिरा किया जाता है ताकि उनकी रौनक बनी रहे और उनकी खुदरती खुबसूरती फी की ना पढ़ने पाए और अब बात करते हैं खेलकूत को फरुग दिनी की सम्त में किया जाने वाले इकदामात की बच्चों में खेलकूत की सलाहियत को निखारने के लिए प्रैक्टिस के साथ सा तर्वियत जरूरी है इस पर तवज्जो भी मरकूसी जा रही है और इसके लिए बाकाइदा फुटबॉल कैम्प का एहतमाम किया जा रहा है यह यहां के मकबूल तरीन खेलों में से एक है और इसके तई बच्चों में दिवान की देखते ही बनती है इंतिजामिया की जानिब से मुनकिदा कैम्प में उनकी शिर्कत इसकी तश्दीक कर रही है बच्चों की खेलकूद में दिल्चस्बी को फरुख देने के हवाले से पेश है हमारी यह खास रिपोर्ट बच्चे खेलकूद की सरगर्मियों में शामिल हो इसमें उनकी सलाहियत में निखारा है और इससे वो नई तवालाई हासिल करें इसके लिए जमीनी सतह पर कोशिशों की जरूरत है इसी के पेश नजर फुटबॉल कैम का एहतमाम किया गया मुख्तलिफ वजुहात के सबब बंद पड़ी खेलकूद की सरगर्मियों के बहाल होने से बच्चे पूर जोश नजर आ रही है यहाँ पर अलग-अलग उमर के बच्चों की केटेगरी बना कर उन्हें ट्रेनिंग बहया कराई जा रही है कोच का ताउन मिलने से उनकी प्रैक्टिस अच्छी हो रही है और ये उनके खेल हुनर को निखारने में एहम सावित होने वाला है बच्चों की मजबूरी तरक्की के लिए खेल कूट जरूरी है दौरे हाजिर में वो इसमें करियर के इमकाना भी तलाश रही है इसके लिए बराबरी की सतह पर उन्हें ट्रेनिंग महया कराने की दरकार है लेहाजा मुल्क भर में जमीनी सतह पर खेल हुनर को निकारने और उनके हुनर को मंजर आम पर लाने के लिए वजीर आजम डरेंदर मोडी ने खेलो इंडिया प्रोग्राम का आगास किया है इसमें मुक्तलिफ खेलों से मुतालिक बुनियादी ठाचे को मस्बूत बनाने के साथ-साथ बच्चों को ट्रेनिंग महया कराना भी शामिल है इस तरह के एक्दामाद की दुनियाद पर ही इस सम्ट में बेहतर नतीजे परामत किये जा सकेंगे हमने यह रिस्टार्ड किया है अभी आप देख सकते हैं यहां पर कितने सारे बच्चे आ रहे हैं खेलने के लिए पूरा ग्राउंड बारा होता है बच्चों से जम्मू कश्मीर के लोगों की फूटबॉल में सलाहियत काबले तारीफ रही है यहां के कई सारे खिलाडी मुल्की और बैनुल अक्वामी सथै पर अपनी एक अलग शिनाख्त कायम करने में काम्याबी दर्च कर चुके हैं इनमें अब्दुल माजित काकरू, मुहम्मद यूसुफडार, इश्वाक एहमद और महराजुदीन बारू जैसे बड़े खिलाडी भी शामिल है जिन्होंने यूनियन टेरिटरी में फुटबॉल की मकूलियत को बढ़ाने में अपना एहम रोल अदा किया है ये कुछ ऐसी मिसाले हैं जिन्होंने नई पीड़ी के बच्चों की होसला वजाई करने में एहम पूल अदा किया है अब ग्रासूट जादा होता है अभी हमारे पूरा इंडिया में अभी ग्रासूट कम हो रहा है अगर उस पर ज्यादा दान दे मुझे ये कीन है कि हम भी यूर्पियन गेम खेल सकते हैं कि थोड़ा उसके जहर में हम ये डालेंगे कि ये फूस्टेंबाल देना ओपन खेलना हेडिंग करना ये डुबलिंग करना ये जो भी इसमें कीके आ जाती है उनको अची तरफ सीखना कैसी बाड़ी पूशन लाना खेल तुट को फरोग देने के कई सतह पर अग्दामात किये जा रहे हैं इसके लिए उनकी सलाहियत को निखारने के साथ साथ उनके हुनर को मंजर आम पर लाने के लिए टूर्नामेट का वक्तन फवक्तन एहतमाम किया जाता है मुक्तलिफ टीम के खिलारियों के साथ मुकाबले से उनके खेल हुनर में सुधार दर्ज होता है इस्पोर्ट्स कल्चर का महौल तयार होता है और इससे दूसरे बच्चे भी इसकी जानिब रागिब होते हैं जमीनी सतह पर खिलारियों के टैलेंट को मंजरे आम पर लाने में ये संगे मील साबित हो रहा है आगे बढ़ने से पहले आईए डालते हैं एक नज़ा सोशल मीडिया पर जहां पर जमू कश्मीर की कई छोटी बड़ी खबरे सुर्खियों में हैं शाही जीरा की क्वालिटी और उसकी पैदावार को बढ़ाने के लिए कश्मीर के पंपूर में ब्लैक क्यूमिन कल्टीवेशन के लिए रिसर्च सेंटर कायम इसकी काश्टकारी नहीं है आसान लहाज़ा सेंटर के साइंसदा इसके लिए काश्टकारों को मोहिया कराएंगे ट्रेनिंग अब हर रोज 7000 अकीदत मंद माता वैशनो देवी के तई पेश कर सकेंगे अपनी अकीदत नवरात ने शुरू होने के मंदे नजर तमाम पहलों पर गोर करते हुए किया गया है ये फैसला बोर्ड के सी-ई-ओ आर कुमार ने कहा कि पहले रोज़ाना के 5000 अकीदत मंदों की तादात को बढ़ाकर 7000 किया गया यूनियन टेरिटरी में माही परवरी को फरूग देली की सम्ट में बायो फ्लॉक टेकनोलिजी को किया जा रहा है इंट्रोड्यूस इस टेकनोलोजी की मदद से इसकी पैदावार को बढ़ा कर कमाया जा सकता है अच्छा मुनाफार इसमें रोज़गार के हैं वसी इमकानाथ बानिकुरा के डिप्टी कमिशनर डॉक्टर ओएस एहमद ने गुश्टा दिनों एक मीटिंग का किया एहतमाम इसमें मौसम सर्मा के दौरान जरूरी सावानों के स्टॉक और उसकी सप्लाई को लेकर तैयारीों का लिया गया जायचा चासकर उन एलाकों को लेकर जहां पर मौसम सर्मा के दौरान होती है भारीबर्ष बारी और अब बात करते हैं गैजट्स की एपेल ने आईफोन 12 सीरीज के चार फोन लाँच करके मार्किट में बड़ा धमाका किया है इसमें आईफोन 12, आईफोन 12 mini, आईफोन 12 pro और आईफोन 12 pro max चामिल है आईए डालते हैं इसकी खास बातों पर एक नज़र एपल के आईफोन 12 सीरीज के सभी आईफोन पानी में आदे घंटे तक डूबे रहने के बाद भी काम करेंगे इसमें सिरमिक शील का इस्तिमाल किया गया है जो इसे मस्बूत बनाता है इसकी ड्रॉप प्रफॉर्मेंस चार गुना बेहतर की गई है ये 5G कनेक्टिविटी को सपोर्ट करता है और इसके लिए iOS को भी आप्टिमाइज़ किया गया है इसमें A14 बायोनिक चिप का इस्तिमाल किया गया है कमपनी के दावे के मताबिक आईफोन 12 मीनी दुनिया का सबसे पहला और हलका 5G स्मार्टफोन है आईफोन 12 और आईफोन मीनी को तीन वैरियंट में लॉंच किया गया है और अब बात करते हैं जमू में रोपे सर्वीस को बहाल किये जाने की पिल्ग्रिम टूरिजम के तौर पर मक्बूल जमू शहर की हसीन वादियों के बीच से गुजरते हुए रोपे सर्वीस का आगास किया गया है करोना वाइरस के खत्रे के मतिनज़ा इसका कमर्शल ऑपरेशन बंद था बगए इसमें दर्ज हो रहे सुधार को देखते हुए से पब्लिक के लिए खोल दिया गया है इसमें सफर करने का एक अलग ही मज़ा है इंतिजामिया के इस फैसले से लोग बेहत खुश है और वो इससे लुथ्फ अंदोज होने के लिए यहां पहुच रही है जम्मू इलाके में टूरिजम को फरोग देने में ये संगे मिल साबित होगा पेश हमारी ये रिपोर्ट जम्मू में सयाहत को फरोग मिले लोग यहां के खुद्रती खुपसूर्ती से लुस्तंदोज हो सके इसके लिए सडकों की भील भार से अलग यहां पर रोप वेज सर्विस का आगास किया गया उदिश्ता दिनों इसके पहले फेज का इफ्तिता किया गया कोरोना वारस के खत्रे के पेश नजर इसे लोगों के लिए बंद रखा गया था मगर अब इसमें दर्ज हो रहे सुधार को देखते हुए इसका कमर्शल ओपरेशन शुरू कर दिया गया है इसे खोले जाने के महस्त कुछ एक दिनों में छे सौ से ज्यादा लोग इसमें सफर कर चुके हैं हमने इस गंडोला सर्विस को कमर्शली ओपरेट किया फ्रम थर्ड आवदे अक्तूबर तो तब से ये कंटिन्यूर चल रहा है और अच्छा रेस्पॉन्स आया है इस हबते यहाँ पर कम से कम छे सो पैसेंजर जो है उन्होंने ये गंडोला जो है उसकी राइड ले ली तो आज भी अच्छा खासा राश है तो होफ़ली ये इसका जो यहाँ पर राश है टूरिश्ट को आना जाना वो बढ़ जाएगा लोग केबिल कार में बेफिक्र होकर सफर कर सकें इसके लिए यहाँ पर तमाम तरह के इहतियाती एक्दमात पर अमल किया जा रहा है उनकी थरमल स्क्रिनिंग की जा रही है और सेनिटाइजर के इस्तेमाल पर जोर दिया जा रहा है फेस मास्का इस्तेमाल भी लाजमी है इतना ही नहीं केबिल कार में सफर करने वालो के पीच दूरी बनी रहे इसके लिए 6 लोगों की बजाय तीन लोगों को ही इसमें बैटने की इजासत दी जा रही है हुकूमत की जानिब से जारी काइड लाइन्स पर अमल करने में लोग भी अपना ताउन दे रहे हैं और उनके केबल कार का सफर सुहाना साबित हो रहा है जहां से हम मौम आया मंदर गिये हैं बहुत अच्छा लग रहा है अगे से नीचे भी उसका बन रहा है लेकशन भी त्यार नहीं हुआ है लेकर बहुत बन जाएगा तो बहुत अच्छा हो जाएगा केबिल कार में बैठ कर जम्मू की पुद्रती खोपसूरती का दिधार करने का एक अलग ही मज़ा है पाहू फोट से महमाया तक के 1.6 किलोमीटर लंबे इस पोजेक्ट में तीन टर्मिनल बने है बाहू फोट पीर खोप महमाया पार्क में बनाया गया है दूर दूर तक फैले हरे भरे पेर पौदे यहां से गुजरने वाले तावी दर्या के किनारे बसे पुराने जम्मू शहर का नजारा देखते ही बनता है यह एरियल सफर लोगों में ताजगी पैदा करने वाला साबित हो रहा है इस बात से लोग इत्तिफाग भी रखते हैं और अब हम आपको ले चलते हैं एंटर्टेंडमिन की दुनिया में बात सबसे बहले करते हैं अक्षी कुमार की मरकजी किरदार वाले फिल्म लक्ष्मी बम की इंतजार की घडिया खत्म हो चुकी है और मेकर्स के जानिप से इस फिल्म का ट्रेलर रिलीस कर दिया गया है फिल्म के ट्रेलर को शायकीन के जानिप से जबरदस पॉजिटिव रिस्पॉंस मिल रहा है लक्षमी बम के ट्रेलर रिलीस के हवाले से पेश है हमारी ये खास रिपोर्ट अदाकार अक्षे कुमार और अदाकारा कियारा आदवानी की मरकजी कितार वाली फिल्म लक्षमी बम का ट्रेलर रिलीस कर दिया गया है सोशल मीडिया के प्लैटफॉर्म पर इसके ट्रेलर निधू मचा दी है शाइकीन इसे इंटर्टेनिंग मान रही है और इस पर अपना रियक्शन भी दे रही है फिल्म लक्ष्मी बम का ट्रेलर धमाकेदार है इसमें अक्षर कुमार और कियारा आदवानी के सालिश लोग के साथ इसकी शुरुवात होती है वैसे तो इसकी कहानी हॉरर पर बेस्ट है मगर इसमें कॉमेडी का भी भरपूर तड़का लगाये गया है भूत प्रेट में यकीन करने और ना करने को मरकज में रखकर इसका तानावाना बुना गया है इस पिमारी को सियोफोबिया कहते हैं फियर अफ शैडो यानि परच्छाई से डरना सबसे बड़ा भूत तो यही है यही है वो परच्छाई इस पे अक्षे कुमार ऐसे इस शक्स का करदार अदा कर रही है जिसका इसमें रती भर यकीन नहीं है लेकिन उनके जिसम में लक्षमी की एंट्री हो जाती है फिल्म में लक्षमी किस्ते बदला लेने के लिए इंसानी जिसम में दाखिल होती है इस दस्पेंस परच्छ से परदा पूरी कम देखने के बाद ही उट पाएगा और अब बाद अदाकार सल्मान खान की करते हैं वो अपनी अगली फिल्म रादी की शूटिंग में मस्रूफ हो गए है फिल्म के सेट से एक वीडियो शेयर करते हुए इसकी तस्दीग की गई है करोना वारस के खत्रे के मद्दे नज़ार शूटिंग के दर्मयान तमाम तरह के एतियाती इकदामात पर अमल करते हुए इस फिल्म की शूटिंग को शुरू किया गया है पेश हमारी ये रिपोर्ट अदरकार सल्मान खान ने अपनी अगली फिल्म रादी की शूटिंग शूरू कर दी है फिल्म इसी बरस ईद के मौके पर रिलीज होने वाली थी मगर कुरूना वाइरस के खत्रे के मते नसर इसकी शूटिंग पूरी नहीं हो पाई अब इसमें सुधार को देखते हुए सल्मान खान तरजिहात की बुनियात पर इसे पूरा करने में जुट गए है फिल्म की शूटिंग के दौरान तमाम तरह के एहतियाती अग्दामात पर अमल किया जा रहा है सोशल मीडिया के प्लैटफॉम पर एक वीडियो शेयर किया गया है जिसमें इससे मुतालिक जानकारी दी गई है इसमें शूटिंग का पूरा हाल बताया गया है अदाकार जैकी श्रॉफ की आवाज वाली इस वीडियो में बताया गया है कि किस तरह से कुरोना वायरिस के खत्रे को देखते हुए सब कुछ बदल गया है फिल्म के शूटिंग के सेट से जारी इस वीडियो में लोगों को मास्क पहने और सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल रखते उने दिखाया गया है फिल्म राधे में सलमान खान, जैकी श्रॉफ और रेंदी फुद्दा समेट दिशा पतानी एहम रोल में है और अब बात अदाकारा मादरू दिख्शित की करते हैं डांसिंग के मामले में उनका कोई जवाब नहीं है और वक्तन फवक्तन इसे साबित भी कर रही है गुजिशता दिनों उन्होंने एक वीडियो शेर किया जिसमें वो गुजरे जमाने के मशूर गाने पर डांस करती नजर आ रही है उनका ये वीडियो सोशल मीडिया के प्लैटफॉर्म पर धूम मचा रहा है पेश है हमारी ये रिपोर्ट अधाकारा माथुर दिक्षित अपने मद्दाहों के इंटर्टेइन्मेंट का पूरा ख्याल रखती है तोशल मीडिया के प्लैटफॉर्म पर वो काफी एक्टिव हैं और इस पर अपने वीडियो भी शेर करती रहती है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने गुजिशता दिनों एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो अपने डांक्स से लोगों को दिमाना बना रही है वीडियो में मादुर देख्षत फर्म मुगले आजम के सौंग प्यार किया तो डरना क्या पर डांक्स करती दिखाईते रही है इसमें उनका लोप और एक्स्प्रेशन कम मालके हैं उनकी आदाएं देखते ही बन रही हैं लोग उनकी डांक्सिंग स्किल की जम कर तारीव कर रही है दिगर बात ये है कि ये उनका पहला वीडियो नहीं है जिसने शायतीन की तवज्जो हासल करने में कामयाबी दर्श की है इससे पहले भी उनका डांक्सिंग वीडियो धमाल मचा चुका है बॉलिवोड में माधुरे दिक्षित किर्शनाक डांक्सिंग की तौर पर यूँ ही नहीं है ये उनकी डांक्सिंग की तई दीवांगी ही है कि वो फैंस को भी अपनी वीडियो तयार करने हो और उसे शेयर करने के लिए कहती है इस हफते बस इतना ही हमें दीजे इजासत अगले हफते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकार तब तक के लिए नमस्कार खुदा हाफिज झाल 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 झाल